तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग दो चीजे सीखने वाले हैं एक है मार्टिन्स ड्यामिटर, मार्टिन्स ड्यामिटर और दूसरा फेरेट ड्यामिटर, फेरेट ड्यामिटर तो चलिए इन दोनों के बारे में आज हम discuss करना शुरू करते हैं तो पहले हम Martin's diameter क्या है वो जानेंगे तो देखिए यहाँ पे मेरे पास एक diagram है आप लोग देख सकते हैं कि इस picture में यहाँ पे दो area में इस particle को divide किया गया है देखिए यह असल में एक particle नहीं है यह एक given sample particle का projection है Martin's diameter different projection के लिए different आता है तो इस diagram में हमने इस पूरे projection को दो part में divide किया है तो Martin's diameter निकालते वक्त एक चीज जो ध्यान रटने की जरूरत है वो है कि यह दो area जिसमें इस projection को हम divide करेंगे इन दो area का value सेम होना चाहिए तो यह जो line हम लोगों को मिलती है इसको में नाम दे देता हूँ bm तो इस bm ऐसा होना चाहिए कि यह इस projection का जो area by sector है वो होना चाहिए तो bm यहाँ पे इस projection का area by sector है area by sector है तो तभी हम bm को martin diameter कहाँ लाएंगे martin diameter तो दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे कि martin diameter का मतलब क्या है कि एक sample particle का जो projection है उस projection का उस line को हम martin diameter कहाँ लाएंगे जिस line वो projection का area by sector होगा तो area by sector को हम martin diameter कहलाते हैं अब बाड़ी आती है ferret diameter की देखिए ferret diameter कुछ इस तरह होता है तो देखिए दोस्तों ferret diameter कुछ ऐसा होता है वो उस सेम projection का हम लोगों ने दो extreme ends में दो ऐसे parallel lines ड्रॉ किये तो इन parallel lines के बीच में जो distance है इन parallel lines के बीच में जो distance है मैं उसको da नाम देता हूँ या फिर df अच्छा रहेगा तो इस df का जो value है वो ही है हम लोगों का ferret diameter तो ferret diameter है distance जो दो extreme ends उस particle का projection का जो extreme ends है वो extreme ends के बीच में जो distance है उसको हम ferret diameter कहलाते हैं तो दोस्तों ये इस lesson में हम लोगों ने martin's diameter और ferret diameter को सीखा Thank you